नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल पे खुश आमदीद। आज की वीडियो बहुत मजेदार होने वाली है क्योंकि हम बात करने वाले हैं Content ROI मापने के तरीकों के बारे में। तो अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की साबित हो सकती है। अच्छा चलिए सबसे पहले आरओआई यानी Return on Investment समझ लेते हैं। आसान भाषा में कहें तो यह बताता है कि आपने जो कंटेंट बनाने में मेहनत और पैसा लगाया है उसका आपको कितना फायदा हुआ। अब बात आती है कि इसे मापेंगे कैसे, तो चलिए जानते हैं। पहला तरीका है ट्रैक करना अपने कंटेंट के एंगेजमेंट मैट्रिक्स को, जैसे कि लाइक्स, कमेंट्स, शेयर्स और व्यूज। इनसे आपको पता चलेगा कि आपका कंटेंट लोगों को कितना पसंद आ रहा है। दूसरा तरीका है एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करना, जैसे कि गूगल एनालिटिक्स, यूट्यूब एनालिटिक्स वगैरह। इन टूल्स से आपको पता चलेगा कि आपका कंटेंट कैसा परफॉर्म कर रहा है। तीसरा तरीका है अपने कंटेंट की कन्वर्जन रेट मापना, यानी कितने लोग आपके कंटेंट को देखकर आपकी वेबसाइट पर आते हैं, प्रोडक्ट्स खरीदते हैं या आपकी सर्विसेज लेते हैं। इसके लिए आप ट्रैकिंग पिक्सल्स और यूटीएम कोड्स यूज कर सकते हैं। चौथा और सबसे जरूरी तरीका है अपने ऑडियंस से फीडबैक लेना। उनसे सीधा पूछिए कि उन्हें आपका कंटेंट कैसा लगा। इससे आपको समझ आ जाएगा कि आपका कंटेंट लोगों को पसंद आ रहा है या नहीं। अगर आप सही तरीके से अपने कंटेंट का आरओआई मापेंगे तो आपका कंटेंट तो बेहतर होगा ही, साथ ही आपकी ऑडियंस भी बढ़ेगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ तरीके जिनसे आप 2024 में अपने कंटेंट का आरओआई माप सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में लिखें। शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नए और मजेदार टॉपिक के साथ। आरओआई मापने के लिए एक और महत्वपूर्ण तरीका है अपने कंटेंट के माध्यम से उत्पन्न होने वाले लीड्स को ट्रैक करना। यह जानना महत्वपूर्ण है कि आपका कंटेंट कितने संभावित ग्राहकों को आकर्षित कर रहा है। इसके लिए आप सीआरएम टूल्स का उपयोग कर सकते हैं जो आपके लीड्स को ट्रैक और मैनेज करने में मदद करेंगे। इसके अलावा अपने कंटेंट के माध्यम से उत्पन्न होने वाले ब्रांड अवेयरनेस को भी मापना चाहिए। यह जानने के लिए कि आपका ब्रांड कितना पहचान बना रहा है, आप सोशल मीडिया मेंशन और ब्रांड सर्च वॉल्यूम को ट्रैक कर सकते हैं। अंत में अपने कंटेंट के माध्यम से उत्पन्न होने वाले ग्राहक संतुष्टि को भी मापना चाहिए। यह जानने के लिए कि आपके ग्राहक आपके कंटेंट से कितने संतुष्ट हैं, आप सर्वे और फीडबैक फॉर्म का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ और तरीके जिनसे आप 2024 में अपने कंटेंट का आरओआई माप सकते हैं। उम्मीद है कि ये जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित होगी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में लिखें। शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नए और मजेदार टॉपिक के साथ।